में अपना एक कूपन कोड दूंगा Hostinger 10। अगर आप इसको यूज़ करते हो तो आप एक वेब होस्टिंग 2000 से भी कम में ले सकते हो एक साल के लिए। इसमें आपको एक डोमेन नेम भी फ्री में मिलेगा। हेलो गाइस, welcome back. दोस्तों आज की इस वीडियो में हम वो बेस्ट affiliate marketing के लिए नीशेस देखेंगे जिन पे आप 2023 और आगे आने वाले टाइम में ब्लॉग बना सकते हो। दोस्तों यहाँ पे मैं जितनी भी नीशेस की बात करूंगा ये सारी काफ़ी highly profitable and low competition niches है जिसपे आप अपना ब्लॉग बना के इजीली रैंक करा के अच्छे खासे पैसे बना सकते हो। महीने के 400 से 500 डॉलर बहुत इजीली बना सकते हो इन नीशेस पे ब्लॉग बना के। तो दोस्तों चलिए आज की वीडियो को स्टार्ट करते हैं एंड देखते हैं ऐसी वो कौन सी नीशेस है जिन पे आप affiliate marketing ब्लॉग बना सकते हो इजीली। दोस्तों पास्ट की कुछ वीडियोस में मैंने आपको एग्जैक्टली बताया कीवर्ड रिसर्च कैसे करते हैं, वेबसाइट सेटअप कैसे करते हैं, ये सारी चीज़ें मैंने आपको ऑलरेडी बता रखी हैं। तो अगर हम आज फिर से स्टार्ट करें तो सबसे पहले आपको डोमेन नेम लेना है। डोमेन नेम आप अपने नीश के अकॉर्डिंग लोगे, आप चाहो तो फ्रेश ले सकते हो, चाहो तो एक्सपायर्ड ले सकते हो। डोमेन नेम लेने के बाद दोस्तों आपको होस्टिंग परचेस करनी होगी। होस्टिंग के लिए दोस्तों मैं रेकमेंड करूंगा आपको Hostinger, जो कि मैं खुद अपने ब्लॉग्स पे यूज़ करता हूँ। अच्छी खासी दोस्तों इनकी होस्टिंग होती है एंड करेंटली इनकी सेल भी चल रही है दोस्तों। तो मैं आपको डिस्क्रिप्शन में अपना एक कूपन कोड दूंगा Hostinger 10। अगर आप इसको यूज़ करते हो तो आप एक वेब होस्टिंग 2000 से भी कम में ले सकते हो एक साल के लिए। इसमें आपको एक डोमेन नेम भी फ्री में मिलेगा। तो मैं आपको हाईली रिकमेंड करूंगा कि अगर आप एक नया ब्लॉग स्टार्ट कर रहे हो, Hostinger की होस्टिंग के साथ स्टार्ट करो। डोमेन भी आपको फ्री में मिल जाता है एंड होस्टिंग भी जो आपको मिलती है वो भी काफ़ी अच्छी क्वालिटी की फास्ट वेब होस्टिंग होती है। दोस्तों आगे बढ़ते हैं एंड देखते हैं कौन सी ऐसी वो नीश है जिस पे आप अपना ब्लॉग बना सकते हो। दोस्तों नीशेस बताने से पहले मैं आपको यहाँ पे कुछ वो अफिलिएट प्रोग्राम्स बताऊंगा जो आपको ज्वाइन करने हैं इन पे ब्लॉग बनाने से पहले। सबसे पहले है दोस्तों अमेजॉन अफिलिएट। इस पे आपको अपना अफिलिएट अकाउंट बना लेना है। मैंने ऑलरेडी वीडियो बनाई हुई है अपने चैनल पे, आप वो जाके चेकआउट कर सकते हो, देख सकते हो अमेजॉन का अकाउंट कैसे बनाते हैं, कौन सी बातों का ध्यान रखना चाहिए अमेजॉन अकाउंट बनाने से पहले एंड उसके बाद। उसके अलावा दोस्तों आपको impact.com का अकाउंट चाहिए, शेयर सेल का अकाउंट चाहिए, सीजे का अकाउंट चाहिए। ये सारे दोस्तों अगर आप अफिलिएट प्रोग्राम्स में साइन अप कर लेते हो तो आगे जो मैं आपको नीशेस बताऊंगा इनके लिए आपको अफिलिएट लिंक्स यहीं से मिलेंगे एंड उन अफिलिएट लिंक्स को यूज करके आप अपने ब्लॉग पे प्रमोट करके अच्छे खासे पैसे बना सकते हो। दोस्तों अब नीशेस की तरफ बढ़े एंड देखिए अपनी पहली नीश। दोस्तों पहली नीश है हमारी ट्रैवल। दोस्तों ट्रैवल में काफ़ी बड़ी नीश है, इस नीश में लोग पैसे भी अच्छे खासे खर्च करते हैं, तो जो हमारी अर्निंग एज ए पब्लिशर होती है वो भी काफ़ी अच्छी होती है। मैं आपको एग्जैक्टली एक वेबसाइट का एग्जांपल लेके दिखाता हूँ एंड दिखाता हूँ आपको एग्जैक्टली कैसे कीवर्ड्स फाइंड आउट करने हैं ऐसी नीशेस के लिए, या फिर अगर आप एक ट्रैवल नीश में स्टार्ट कर रहे हो तो आपको कैसे कीवर्ड्स को फिगर आउट करना है, कौन से कीवर्ड्स को पिक करना है एंड कौन से कीवर्ड्स को पिक नहीं करना है। तो यहाँ पे अपनी कंप्यूटर स्क्रीन की तरफ चल लेते हैं एंड देखते हैं कि ट्रैवल नीश में एग्जैक्टली हमें कैसे कीवर्ड्स को कवर करना है। हम एक बार चले जाते हैं साइट एक्सप्लोरर पे एंड यहाँ पे एक वेबसाइट डालते हैं airport L L C dot com. दोस्तों जैसा आप देख सकते हो हम इस वेबसाइट पे आ गए। दोस्तों ये वेबसाइट 2022 में उठना स्टार्ट हुई थी एंड आप देख सकते हो ऑलरेडी इस वेबसाइट पे अच्छा खासा ट्रैफिक है एंड क्योंकि ये एक यूएस नीश वेबसाइट है तो ये अच्छे खासे पैसे बना रही होगी। दोस्तों एक बार इसके अगर हम कीवर्ड्स चेकआउट करें तो दोस्तों कीवर्ड वाइज भी ये वेबसाइट काफ़ी अच्छे अच्छे कीवर्ड्स को कवर कर रही है, जैसे airport lounge for military, एंड यहाँ पे you know airport के अराउंड, ट्रैवल के अराउंड ये कीवर्ड सारे कवर कर रहे हैं। जैसे यहाँ पे smoking at Atlanta airport, can you smoke at J F K airport, ऐसे सब कीवर्ड्स कवर कर रही है। तो एक बार इनके कीवर्ड्स का हम ओवरव्यू कर लेते हैं, एक बार इसके ऑर्गेनिक कीवर्ड्स पे जाके देख लेते हैं कि इनमें से हम कौन-कौन से एंड कैसे कीवर्ड्स को पिक कर सकते हैं। जैसे फर्स्ट कीवर्ड अगर हम देखें दोस्तों, इस पे नंबर वन रैंक कर रहा है एंड uh, ये भी छोटी वेबसाइट है, लिंक्स भी इसने कम बनाए हैं। एक आप देख सकते हो जीरो डी आर की वेबसाइट भी आ रही है यहाँ पे दोस्तों। तो अगेन ये एक अच्छा साइन है कि ये कीवर्ड्स आप पिक कर सकते हो। दूसरे कीवर्ड्स की तरफ बढ़े तो अगेन दोस्तों इस पर भी इसका फीचर्ड स्निपेट है। यहाँ पे भी आप देख सकते हो एक जीरो डी आर की साइट रैंक कर रही है, एक छह डी आर की भी रैंक कर रही है। तो मतलब इस नीश में इसके कीवर्ड्स पे काफी छोटी-छोटी वेबसाइट्स रैंक कर रही हैं। एक बार हम यहाँ पे इनके कंटेंट को भी देख लेते हैं, कंटेंट रिसर्च भी कर लेते हैं। एक बार कंटेंट रिसर्च भी कर लेते हैं दोस्तों। जैसे आप देख सकते हो काफी सिंपल इन्होंने अपनी वेबसाइट को सेटअप करा हुआ है, basic generate press theme use करी हुई है एंड यहाँ पे टाइटल डाला हुआ है यूएसओ एयरपोर्ट लाउंजेस और मिलिट्री। कुछ स्पेशल नहीं है, बेसिक से इन्होंने कंटेंट लिखा हुआ है, डिस्प्ले एड्स इन्होंने यूज़ करी हुई है, इजोइक का ये यूज़ कर रहे हैं। जैसे हमने आपको लास्ट वीडियो में बताया था, इजोइक काफ़ी अच्छा गूगल एडसेंस ऑल्टरनेटिव है। इस ब्लॉग में आप देख सकते हो इजोइक से मोनेटाइज है। बेसिक इन्होंने कंटेंट लिखा हुआ है, थोड़ी सी हिस्ट्री बताई हुई है, टेबल ऑफ कंटेंट में हम चेक कर सकते हैं इन्होंने क्या-क्या बताया है। एंड यहाँ पे कुछ स्पेशल नहीं है इस कंटेंट में, इमेजेस भी ज़्यादा नहीं लगी हुई हैं एंड इन जनरल कंटेंट में कुछ इन्होंने स्पेशल नहीं करा हुआ है। एक यहाँ पे बेसिक अबाउट द ऑथर लिखा हुआ है एंड इन्होंने पूरा बताया हुआ है इसके बारे में एंड रैंडमली यहाँ पे और यहाँ पे रिलेटेड पोस्ट इन्होंने दिखाए हुए हैं। दैट्स इट दोस्तों, आप देख सकते हो सिर्फ कंटेंट की हेल्प से ये वेबसाइट कितना अच्छा रैंक कर रही है। अगर हम इसके बैकलिंक्स वगैरह भी चेकआउट करें तो बैकलिंक्स भी इस वेबसाइट ने ज़्यादा नहीं बनाए हैं। डी ए पी ए भी इस वेबसाइट का ज़्यादा नहीं है, सिर्फ सत्रह डी ए पी ए है, सिर्फ साढ़े तीन सौ बैकलिंक्स है। एंड बैकलिंक्स की क्वालिटी भी कुछ बहुत ऐसे हाई फाई नहीं है, तो आप भी इजीली इस वेबसाइट इस नीश पे अपना ब्लॉग बना सकते हो। नंबर ऑफ आर्टिकल्स की बात करें तो नंबर ऑफ आर्टिकल्स भी इस वेबसाइट ने ज़्यादा कुछ कवर नहीं कर रखे हैं। आर्टिकल्स के लिए हम एक बार टोटल नंबर ऑफ आर्टिकल्स देख लेते हैं दोस्तों, सिर्फ 165 आर्टिकल इस वेबसाइट ने कवर कर रखे हैं। तो अगेन जैसे मैंने आपको बताया था ये नीश काफ़ी अच्छी है, ईजी टू रैंक ये नीश है, तो डेफिनेटली आप इस पे अपना ब्लॉग बना सकते हो। दोस्तों अगली नीश की तरफ बढ़े, हमारी सेकंड नीश है दोस्तों गार्डनिंग नीश। दोस्तों जैसा आपको पता है यूएस में लोग गार्डनिंग के काफ़ी ज़्यादा शौकीन होते हैं, मतलब गार्डन रिलेटेड चीज़ें वो काफ़ी ज़्यादा सर्च करते हैं। तो यहाँ पे हम एक बार गार्डनिंग नीश को थोड़ा सा एक्सप्लोर करते हैं, देखते हैं कि इसमें कैसे टाइप के हम कीवर्ड्स को कवर कर सकते हैं एंड कैसे मोनेटाइज कर सकते हैं। मोनेटाइजेशन में हम एडसेंस और अफिलिएट दोनों का यूज़ कर सकते हैं। अफिलिएट में हम बहुत सारे प्रोडक्ट्स को अमेजॉन से प्रमोट कर सकते हैं, जैसे लॉन मोवर्स हो गया, कटर्स हो गया, ये सब अमेजॉन से प्रमोट कर सकते हैं। अब एक बार देखते हैं कि एग्जैक्टली कौन से वो कीवर्ड्स हैं जिन पे हमें इन पे काम कर सकते हैं। तो हम यहाँ पे डाल देते हैं गार्डनिंग, यूएस में इसको सर्च कर लेते हैं। यूएस में हम जैसे ही सर्च करते हैं यहाँ पे एक बार ऑल कीवर्ड्स को विजिट कर लेते हैं। यहाँ पे लोएस्ट डीआर में हम फाइव डाल लेते हैं एंड यहाँ पे केडी पे हम मैक्सिमम फाइव डाल लेते हैं। वॉल्यूम में हंड्रेड से मैक्सिमम 500, इससे ज़्यादा वॉल्यूम के आपको कीवर्ड नहीं कवर करने, क्योंकि जितनी ज़्यादा वॉल्यूम होगी दोस्तों कंपटीशन भी उतना ज़्यादा होगा। एक बार शो रिजल्ट्स पे क्लिक कर लेते हैं एंड यहाँ पे हम देख सकते हैं दोस्तों काफ़ी सारे हमें यहाँ पे कीवर्ड्स मिले हैं जिनको हम कवर कर सकते हैं गार्डनिंग नीश में। तो यहाँ पे अगर हम उन कीवर्ड्स को चेक करें, गार्डनिंग गिफ्ट्स फॉर मेन करके ये कीवर्ड है, इस पे आप देख सकते हो काफ़ी सारी लो डीआर की वेबसाइट रैंक कर रही है। यहाँ पे हमें एक मिली है फाइव डीआर की website, gardening gifts for man इसने लिखा हुआ है। चलिए दोस्तों एक बार इस वेबसाइट को स्टडी कर लेते हैं अच्छे से। स्टडी करने के लिए वापस से एचआरएफ्स पे जाते हैं, एक बार ओवरव्यू कर लेते हैं। तब तक हम इसके नंबर ऑफ आर्टिकल्स देख लेते हैं। नंबर ऑफ आर्टिकल्स भी ज़्यादा नहीं डाले दोस्तों, सिर्फ हंड्रेड आर्टिकल्स इस वेबसाइट ने डाले। एंड एसईओ में भी आप देख सकते हैं सिर्फ 68 रेफरिंग डोमेन्स है, स्टिल ये वेबसाइट डिसेंट ट्रैफिक ले रही है। इस वेबसाइट के कीवर्ड्स का आप यूज़ करके अदर कीवर्ड्स फाइंड आउट कर सकते हो। अदर वेबसाइट्स यहाँ पे जो कॉम्पिटिटर वेबसाइट्स आ रही है इनको भी आप एक बार देख सकते हो, इनके भी कीवर्ड्स को निकाल सकते हो। जैसे आप अगेन यहाँ पे देख रहे हो ये सोलह डी आर की वेबसाइट है एंड ये भी अच्छा खासा रैंक कर रही है, तो इसको भी हम एक बार देख लेते हैं। एंड यहाँ पे एक ज़ीरो डी आर की वेबसाइट है, इसको भी यहाँ पे देख लेते हैं। तो यहाँ पे आप इन सब वेबसाइट्स के कीवर्ड्स को दोस्तों चेक करके, इनके कंटेंट को चेक करके आप भी अपनी एक न्यू वेबसाइट बना सकते हो। दोस्तों थर्ड नीश की बात करें तो वो है दोस्तों हमारी सबसे फेवरेट, मेरी सबसे फेवरेट नीश है जिसका नाम है टेक्नोलॉजी। दोस्तों जब से मैंने ब्लॉगिंग स्टार्ट करी थी फॉर द लॉन्गेस्ट टाइम दोस्तों मैंने टेक ब्लॉग्स बनाए थे एंड टेक्नोलॉजी इतनी बड़ी नीश है कि आप इस पर बहुत सारे कीवर्ड्स को फाइंड आउट कर सकते हो। मैं यहाँ पे आपको कुछ वेबसाइट्स का एग्जांपल देता हूँ जो आप टेक्नोलॉजी में कंसिडर कर सकते हो। बहुत ईजी है दोस्तों टेक्नोलॉजी नीश में कीवर्ड्स को फाइंड आउट करना। लेट्स सपोज हमें यहाँ पे आईफोन, आईफोन जैसे आपको पता है आईफोन लॉन्च वगैरह होते हैं, लोग इसके काफ़ी सारे you know questions query search करते हैं। तो हम यहाँ पे कीवर्ड एक्सप्लोर में सिंपल आईफोन सर्च कर लेते हैं। अगेन यहाँ पे पाँच डी आर की साइट यहाँ पे सेलेक्ट कर लेते हैं, के डी यहाँ पे मैक्सिमम फाइव सेलेक्ट कर लेते हैं। वॉल्यूम यहाँ पे, क्योंकि ये टेक्नोलॉजी की जो नीश है ये भी एडसेंस एफिलिएट दोनों से मोनेटाइज हो सकती है, तो यहाँ पे हम वॉल्यूम 200 से मैक्सिमम रख देते हैं एंड यहाँ पे हम एक बार शो रिजल्ट्स पे क्लिक कर लेते हैं। जैसा कि दोस्तों आप देख सकते हो यहाँ पे ओवर 400 प्लस कीवर्ड्स हमें यहाँ पे शो कर रहा है एचरेफ्स एंड इन सब कीवर्ड्स के ऊपर दोस्तों हम इजीली अपना ब्लॉग बना सकते हैं। एक बार यहाँ पे हम वो सारे कीवर्ड्स देख लेते हैं जो हमें एग्जैक्टली एचरेफ्स सजेस्ट कर रहा है। जैसे आप देख सकते हो यहाँ पे कोई एक कीवर्ड है, इसकी 600 वॉल्यूम है, आईफोन 14 ओवर हीटिंग, यहाँ पे 4 डीआर का ब्लॉग रैंक कर रहा है। देन इसके बाद आप देख सकते हो एक 34 डीआर का भी ब्लॉग रैंक कर रहा है इस पे। और कीवर्ड्स को हम देख लेते हैं, iPhone call immediate cancelled immediately, यहाँ पे भी दोस्तों आप देख सकते हो दो डीआर का ब्लॉग रैंक कर रहा है, दो डीआर का रैंक कर रहा है, अगेन पांच डीआर का कर रहा है। तो यहाँ पे हमें देखने मिल रहा है कि काफी लो कॉम्पिटिटिव ब्लॉग्स यहाँ पे रैंक कर रहे हैं। हम यहाँ पे देख सकते हैं काफी लो कॉम्पिटिटिव ब्लॉग रैंक कर रहे हैं। एक बार हम इनके ब्लॉग्स को चेक कर लेते हैं, देख लेते हैं कितने आर्टिकल्स वगैरह इस ब्लॉग ने डाले हुए हैं। दोस्तों नंबर ऑफ आर्टिकल्स की बात करें तो अगेन आप यहाँ पे देख सकते हो सिर्फ 130 आर्टिकल इस वेबसाइट ने डाले हैं। एंड अगर हम इसके ट्रैफिक की बात करें, अच्छा खासा ट्रैफिक ये ब्लॉग दोस्तों ले रहा है।
एंड ईजिली ये अपने इन्होंने गूगल एडसेंस और अमेजॉन अफिलिएट से अपने ब्लॉग को मोनेटाइज करा हुआ है। आप भी गूगल एडसेंस और अमेजॉन दोनों से मोनेटाइज कर सकते हो। देखो दोस्तों एकदम फ्रेश ब्लॉग है, नवंबर 2022 में स्टार्ट हुआ था, कोई एसईओ नहीं किया गया, सिर्फ कंटेंट है। आप इजीली इस ब्लॉग के कीवर्ड्स को देख के और कीवर्ड रिसर्च कर सकते हो। अदर वेबसाइट, जैसे मैंने ये वेबसाइट निकाली है, इन वेबसाइट्स को भी देख के आप रिसर्च करके और कीवर्ड्स निकाल सकते हो, उन पर काम कर सकते हो। दोस्तों फोर्थ नीश की तरफ बढ़े तो वो है दोस्तों स्पोर्ट्स नीश। जैसे दोस्तों आपको पता है इंडिया में भी एंड इंडिया के बाहर भी लोग स्पोर्ट्स के काफ़ी ज़्यादा दीवाने होते हैं, काफ़ी पसंद करते हैं स्पोर्ट्स खेलना। तो जितने भी मल्टीपल स्पोर्ट्स होते हैं जो यूएस में चलते हैं, जैसे टेबल टेनिस हो गया, बेसबॉल हो गया, बास्केटबॉल हो गया, फुटबॉल हो गया, इन सब स्पोर्ट्स के अराउंड दोस्तों आप रिसर्च करके इन पे आप एक अफिलिएट, अमेजॉन affiliateblog बना सकते हो एंड अच्छे खासे पैसे अर्न कर सकते हो। मैं यहाँ पे आपको एक प्रैक्टिकल नीश का एग्जाम्पल दिखाता हूँ कि एग्जैक्टली आप किस नीश में ब्लॉग बना सकते हो। हम यहाँ पे टेबल टेनिस का एग्जाम्पल लेते हैं, टेबल टेनिस हम यहाँ पे डालते हैं एंड यहाँ पे देखते हैं कि कौन-कौन से ऐसे वो ब्लॉग्स हैं, कौन-कौन से ऐसे कीवर्ड्स हैं जो हम कवर कर सकते हैं टेबल टेनिस नीश में। तो यहाँ पे अगेन ग्लोबल वॉल्यूम हम 100 सेलेक्ट कर लेते हैं, केडी यहाँ पे मैक्सिमम 10, लोएस्ट डीआर में हम यहाँ पे 10 अगेन सेलेक्ट कर लेते हैं एंड यहाँ पे शो रिजल्ट्स पे क्लिक करते हैं। जैसे दोस्तों आप देख सकते हो काफ़ी सारे टेबल टेनिस के अराउंड हमें यहाँ पे कीवर्ड देखने मिल रहे हैं एंड इन सबको आप कवर कर सकते हो। यहाँ पे आप बेस्ट भी लगा सकते हो। आप यहाँ पे देख सकते हो अगेन लोग काफ़ी सारे कीवर्ड्स को कवर कर रहे हैं, best table tennis paddle, best table tennis racket, ये सब कीवर्ड्स है जो लोग कवर कर रहे हैं। एंड यहाँ पे आप जैसे देख सकते हो लोगों ने यहाँ पे अफिलिएट ब्लॉग्स बना रखे हैं। ये देखो दोस्तों 4 डीआर का ब्लॉग यहाँ पे रैंक कर रहा है। आप इसको एक बार खोल के चेक करो, देखो इसने क्या-क्या कीवर्ड्स कवर करे हैं, कितना इस पर टोटल ट्रैफिक आ रहा है। एंड ईजिली आप अदर स्पोर्ट्स में भी रिसर्च करके काफ़ी सारे ब्लॉग आइडियाज़ आपको मिल सकते हैं एंड उन ब्लॉग आइडियाज़ पे आप इजीली अपना ब्लॉग बना के अच्छे खासे पैसे अर्न कर सकते हो। मिनिमम अगर मैं बताऊं तो स्पोर्ट्स नीश में आप thousand to fifteen hundred dollar per month easily निकाल सकते हो अगर आपका कंटेंट अच्छा है, आप एसईओ अपनी वेबसाइट पे अच्छे से करते हो तो। आज की वीडियो की लास्ट नीश की बात करें तो वो है दोस्तों हमारी गेमिंग नीश। गेमिंग नीश जैसा आपको पता है दोस्तों लास्ट कुछ सालों में काफ़ी पॉपुलर हो गई है गेमिंग, हर बंदा गेमिंग में इंटरेस्टेड है एंड इंडिया, यूएस, यूके हर कंट्री में लोग गेमिंग के आजकल दीवाने हो रखे हैं। तो आप अगर गेमिंग ब्लॉग बनाते हो तो काफ़ी ज़्यादा फ्यूचर प्रूफ होगा एंड आप इस पर अच्छे खासे पैसे भी बना सकते हो। मैं आपको रिसर्च करके दिखाता हूँ कि कैसे आप गेमिंग इंडस्ट्री के लिए कीवर्ड्स यहाँ पे ढूंढ सकते हो। अगेन यहाँ पे आपको जाना है, गेमिंग यहाँ पे डाल देना है एंड गेमिंग डालने के बाद आपको अगेन हम वही सारे फिल्टर्स लगाएंगे। यहाँ पे केडी हम मैक्सिमम 10 रखते हैं, वॉल्यूम 100 से मैक्सिमम, लोएस्ट डीआर में हम यहाँ पे 10 रख लेते हैं एंड यहाँ पे एक बार इसको सर्च कर लेते हैं। जैसा कि दोस्तों आप देख सकते हो 900 से ज़्यादा कीवर्ड्स एचरेफ्स हमको सजेस्ट कर रहा है। एंड अगर हम देखें यहाँ पे तो आप कैसे कीवर्ड्स को कवर कर सकते हो, ये जैसे यहाँ पे कीवर्ड है बीन बैग गेमिंग चेयर, तो ऐसे सब कीवर्ड्स को आप कवर कर सकते हो। Best gaming chair, best gaming keyboard, best gaming mouse, best gaming monitors, ऐसे सब कीवर्ड्स को दोस्तों कवर करके आप अपना अमेजॉन affiliateblog बना सकते हो।
गाइड भी लिख सकते हो दोस्तों गेमिंग के ऊपर, गेम्स के ऊपर कि ये गेम में आप ऐसे कर सकते हो, वो गेम में ऐसे कर सकते हो। फिक्सेस पे लिख सकते हो, जैसे मैंने आपको टेक ब्लॉग में बताया था लोग हाउ टू टाइप के आर्टिकल लिख रहे थे, वैसे ही आर्टिकल्स आप गेमिंग नीश में भी लिख सकते हो, how to fix this in this game, ऐसे सब कीवर्ड्स करके दोस्तों आप काफ़ी अच्छा खासा अमेजॉन एफिलिएट और गूगल एडसेंस का ब्लॉग बना सकते हो। दोस्तों यही थी मेरी आज की video top five best affiliate marketing niches के ऊपर। अगर दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आई है तो please let me know your thoughts in comments, and दोस्तों आगे आने वाली वीडियोस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए एंड अपने थॉट्स मेरे को नीचे कमेंट सेक्शन में बताइए। मिलते हैं दोस्तों आपसे अपनी नेक्स्ट वीडियो में। Till then take care, bye bye.